ओम सिरीगेशा आए नमा मित्रो मैराग औरामिस्रा आप लोगों का अपने इस यूट्यूब चैनल पर एक बार पुने स्वागत करता हूँ आज हम बात करेंगे कुंभरासी के बिशे में कुंभरासी के सूरी रासी के बारे में हम बात करेंगे तो कि जिस तरह से चेंदर रासी होती है उसी तरह से सूरी रासी भी होती है तो अब क्योंकि सूरी भगवान 14 अप्रेल 2023 को अपने उच्छे रासी यानि कि अपने मेज रासी में प्रिवेश कर रहे हैं तो इसका कुमबरासी वालों के जीवन में क्या-क्या असर पड़ेगा कुमबरासी वालों को इस दवरान क्या-क्या करना चाहिए और किन चीजों से सावधानी रखनी चाहिए और क्योंकि कुम्बरासी का स्वामी सनी इस समय अपने स्वारासी यानि कि कुम्बरासी में ही चल रहा है तो इस समय आपके सरीर में थोड़ा आलत सिका वो है प्रन्तु 14 अप्रेल 2023 को जब सूरी आपके तीसरे घर में प्राकरम भाई अस्थान में प्रवेश करेंगे तो आपके सरीर में जोर सा जाएगा कुछ करने के लिए क्या कर डालें तो ये समय आपके लिए बहुत अंकूल है चुकि सूरी बुद्ध के कारण आपका बुद्धा दित्ती योग भी बन रहा है आप अपने सूजबूज से अब चुकि ये ग्रह आपके भाग धर मर्थान को देख रहे हैं आप अपने भगवान का नाम लेकर अपना जो भी काम करने का कोशिस करेंगे उसमें आपको सफलता जरूर मिलेगा अब चुकि राहू भी आपके तीसरे घर में बैठा हुआ है तो यहाँ पर यह है कि काम कभी कभी आपको अधिक करना पड़ेगा थोड़ी ठकान जरूर आपको महसूस होगी लेकिन आपको अपने कारी के कारण बिसेश धनलाब प्राप्त होगा आपका कारी भी बनेगा आपका मान सम्मान भी बढ़ेगा अब चुकि 22 अपरेल 2023 को बुद्ध बक्री हो रहा है बक्री मतलब उल्टा और 22 अपरेल 2023 को ही गुरू आपके तीसरे घर में प्राकरम घर में प्रवेश कर रहे हैं तो यहां पर चतुर्त गरही योग बन रहा है जो आपके प्राकरम घर में बन रहा है यह आपके सफलता दिलाने में बिसेश योगदान देगा आप जो भी काम करेंगे आप काम कीजिए बस इस बात का ध्यान रखिए कि उत्तेजना से आप जल्दबाजी से थोड़ा बचिए दूसरा आपके परिवार वालों का भी आपको सयोग मिलेगा आपके हर काम में उनका साथ मिलेगा मित्र बर्ग भी आपका सयोग करेंगे हाँ इस दौरान चुकि आपके संतान भाव में मंगल बैठा हुआ है तो आपको अपने बच्चों आदी पर थोड़ा क्रोध नहीं करना चाहिए बलकि उनको मनोबल बढ़ाते हुए और आपका लड़का अगर किसी परिच्छा आदी में तयारी कर रहा है तो निश्चित उसको सफलता मिलने का योग बन रहा है सिर्फ आप अपने बच्चों का मनोबल बढ़ाईए उनको साहस दीजिए हिम्मत दीजिए आप क्योंकि 10 मई 2023 को मंगल आपके रोग सत्रु कर्ज अस्थान में जा रहा है तो ये आपके लिए और अच्छा अनकोर समय होने जा रहा है आपके रोग सत्रु कर्ज समाप्थ होने का योग बन रहा है साथी साथ आपको कोई दूर की यात्रा करने का भी अउसर प्राप्स हो सकता है आप यात्रा करते समय अपने क्रोड पर नियंतर रख रहें और अजिकारियों से आपको भरपूर सहयोग भी मिलेगा धार्मिक कारी करने की आपकी बार-बार इच्छा जागरित होगी और आप अपने धार्मिक कारी कीजिये किसी तीर स्यात्रा करना है तो उसमें आपको बड़ी जल्दी सफलता भी मिलेगी और उसमें आपको नए मित्र भी मिलने का योग बना रहा है जो आपके लिए आगे चलकर भविश्य में बड़े सहयोग करने वाले है अब क्योंकि मंगल दस मई को आपके रोग सतुकर्ज अस्थान में आने से यहां आपका भाग्य अस्थान और अच्छा साथ देगा इसलिए ये महीना कुमबरासी वालों के लिए बिसेश लाब दायक है सिर्फ आप अपने आलस को त्यागिए और किसी के उपर काम का बोज डाल कर अपना पला ज़ारने के बजाए आप अगर खुद इस महीने में काम करने का कोशिस करेंगे तो निश्चित आपको सफलता जरूर मिलेगा इस महीने में आपको सुक्रवार के दिन खीर बनाना चाहिए छोटी छोटी कन्याओं को पहले खीर का भोजन कराईए फिर पूरे परिवार आप भोजन कीजिए आपका स्वास्त भी बहुत अच्छा रहेगा मन भी प्रसंद रहेगा और काम की सफलता होने से आपका मान सम्मा भी खूब बढ़ेगा तो मित्रों आज मैंने आप लोगों को कुम्ब रासी का सूरी रासी के बिसे में जो बताया है मुझे आसा है कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो जरूर पसंद आएगा अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आता है और आपने मेरे चैनल को सबस्क बैठा हो गुआ गुर्डू